चमकते लाल रंग में लैस WAP-4 लोकोमोटिव भारतीय रेलवे का एक लंबे रेस का घोड़ा है। पहला WAP-4 दो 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 शून्य एक पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को रोल आउट हुआ था। 20 साल के उत्पादन प्रक्रिया में करीब सात सौ छिहत्तर WAP-4 का निर्माण किया गया है। WAP-4 को WAP-1 से विकसित किया गया है और यह 24 से 26 कार लंबी रेल को खींच सकती है। WAP-4 में WAP-1 body shell इस्तेमाल किया जाता है, पर इसमें WAP-1 से विपरीत हिताची ट्रैक्शन मोटर्स फिट किए गए हैं। इसके इलेक्ट्रिकल सिस्टम डायरेक्ट करंट प्रकार के पारंपरिक टैप चेंजर्स के सहारे छह ट्रैक्शन मोटर्स चलाते हैं, जो खोखो विन्यास में क्रमबद्ध हैं। इसके 840 horse power Hitachi 15250 traction motor को वास्तव में WAG5 freight locomotive पर उपयोग के लिए डिजाइन किया गया था। इसलिए हिताची मोटर्स को WAP-4 पर इस्तेमाल के 5400 kVA transformer और Silicon Rectifiers को भारत में ही डिजाइन किया गया था। WAP-4 Bharat का पहला लोकोमोटिव है जिसमें माइक्रो प्रोसेसर आधारित नियंत्रण और दोष निदान प्रणाली लगाए गए थे। 112 टन समग्र वजन को बढ़ाए बिना भारी हिताची मोटर्स को समायोजित करने के लिए WAP-4 को एल्यूमीनियम के व्यापक उपयोग से काफी हल्का बनाया गया था। WAP-4 लोकोमोटिव में 5050 हार्सपावर का अधिकतम पावर आउटपुट होता है और 24 कार की ट्रेन को 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ा सकता है। ट्रायल रन में WAP-4 ने एक सौ उनसठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति हासिल की है। WAP-4 की विश्वसनीयता, निरंतर उच्च गति बनाए रखने की क्षमता और देश भर में व्यापक सर्विसिंग नेटवर्क की मौजूदगी के कारण भारत में चलने वाली अधिकांश लंबी दूरी की एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए WAP-4 को इस्तेमाल किया जाता है। यह कई प्रतिष्ठित सुपरफास्ट रेल सेवा के लिए नियमित लिंक है और लंबी दूरी की सबसे अधिक रन के लिए रिकॉर्ड रखती है। 1 नवंबर 2015 को अंतिम WAP-4 25051 Chitaranjan locomotives में बन के निकला।
थ्री फेस एसी मोटर और आईजीबीटी नियंत्रित एसी ड्राइव से लैस आधुनिक WAP-7 लोकोमोटिव के आगमन ने WAP-4 के प्रतिष्ठा को कम कर दिया है, परंतु WAP-4 एक शक्तिशाली और भरोसेमंद लोकोमोटिव है और आने वाले कई वर्षों तक WAP-7 के साथ पटरियों पर काम करेगा। अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये और इस चैनल के अन्य वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।